हाई गाईस अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो और इस बेल आइकन को भी दबा दो ताकि हमारी लेट टेस्ट वीडियो आप मिसना कर सके हेलो तो कैसे हैं आप सबी लोग दोस्तो मेरा नाम है धीरज और दोस्तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको एकदम सिंपल तरीके से बताने वाला हूं कि इस बैगराउंड की जगा अपनी फोटो को कैसे लाया है वो भी फूल एचडी क्वालिटी में आप एडिट करने क बास फोटो को करने वाले हैं जैसे कि आप लोग ने नोटिस किया होगा मैंने पहले भी इस टॉपिक के उपर वीडियो बनाई है क्योंकि यार बहुत से लोग बुल रहे हैं आप जो करते हूँ अलग बात है पर हम जो करते हैं तो हमारा फोटो मतलब फट जाता है वगरा गरा ठीक है तो इसके अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप एकड़म फुल बेस्ट एचडी क्वालिटी में कैसे अपने फोटो को सेफ करेंगे और उस तरीके से मैं आपको एडिटिंग करके बता हूँ जैसे कि आप लोग नोटिस करते होंगे कि आप लोग जो पि एक साथ यार मतलब एक साल से उस कर रहा है यार बहुत ही बढ़िया पिक साथ है इसका लेक में आपको डे दूंगा जाईए और डाउनलोड कर लीजिएगा ठीक है एंड जैसे कि आप लोग यहां पर देख सकते हो इस फोटो की क्वालिटी को हो जैसे कि आप देख सकते हो जो स्टक्चर है यहां पर हैर के अंदर ठीक है जितना भी जून करो यहां पर बहुत ही अच्छा लग रहा है यह फोटो ठीक है सो हम लोग एकदम सिंपल तरीके से यहां पर एडिट करने वाला है ठीक है तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि मैं अभी यूज कर रहा हू लेकिन मैं नहीं करने वाला मंटिपले यहां से मैं करूंगा इसको कुछ इस तरीके से एड़ जैसे कि आप देख सकते हो फूल एच्डी यहां से किया जाता है एच्डी आर वन ठीक है फ्लीज करिएगा एच्डी आर वन ठीक है अगर आप चाहो तो एच्डी आर टू को य जो स्टैप यूज करने वाला हूं न तो यह प्लीज पूरी वीडियो देखना आपको मतलब बहुत ही काम आएंगे और आप लोग भी अपनी फोटो को कुछ उस तरीके से एडित कर पाऊंगे सेम टू सेम मेरे स्टैप को फॉलो करके ठीक है तो यहां पे सबसे पहले तो यहां पर चलते हैं यहां पर लेते हैं फोटो को से ठीक है तो जो फोटो सेव होने के बाद आपको यहां पर कुछ इस तरीके से आचाना होगा और यहां पर आप देख सकते हैं तो यहां पर आपको क्या करना होगा जैसे कि आपने देख लिया मैंने पहले बैग्राउंड की क्वालिटी बढ़ा दी है तो आप लोग भी ऐसे करना और यहार मेरी steps को फोलो करो लास्ट में भी आपको एक बहुत यूणिक step देखने को मिलने वाला है ठीक है जा को यहां पे जा कुछ इस तरीके से आप आपको processing देखने को मिला और यह बॉम तो यहा से जो है वो object या चुका है ठीक है इस photo को आप यहा से click करके save कर सकते हो यहा पे click करने और थीक है जो यहां पे click करने के बत आप आप लोग save कर दो एंड चलिए next step को आम लोग follow करेंगे और वो बहुती easy step है एंड इतना मतलब hard कुछ भी नहीं है सो जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो मैंने कर लिया है यहाँ से model को मतलब हटा दिया है एंड यहाँ पर effect में जाने के पाद आपको क्या करना होगा ब्लर के option के उपर जाना होगा अगर आप चाहो तो इन portion को clean भी रख सकते हो और ब्लर भी कर सकते हो तो मैं यार credit देना चाहूँगा क्यों नहीं देना चाहूँगा credit जरूर देनी चाहिए हम में हर किसी को credit देने चाहिए इससे हम लोग छोटे नहीं हो जाते है ठीक है तो यहाँ पर मैं रखोंगा इनका logo मतलब वैसे का वैसा यहाँ पर आपको क्या करना होगा आपके पास अगर कोई light light PNG है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो मेरे पास बहुत ही इसके ओपर सीटी को थोड़ा सा control में ले देता हूं जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने कर लिया इसको डन यहाँ पर जाने के बाद आपको क्या करना होगा जस्ट अपने फोटो को एड करना होगा मतलब कॉन साठाव आट करनाहे वökो का आपधा देता हूं देख सिकते मेरे बास बहुत ही सारे फोटो जी से कैप देख सकते मेरे पास यह फोटो है यह भी फोटो है ठीक है यह भी मैंने कटकी इस सब प्र अबी मैं जासे कि आप देख सकते हैं either इसको आइड कर लेता हूं यहां पे दूसरा फोटो ऑप जय क्यों से पहुआइड कि रहुदा ए तो आप जैसे कि देख सकते हैसे फोटो की कौलिटी को इतनी कम नहीं हुए है किय।ओ कम नहीं हुऄ spooky लग रही है वह आपने नोटिस किया होगा क्योंकि मैंने background blur कर दिया और HDR effect दे दिया था मैंने model को remove करने से पहले क्योंकि जितनी भी background के अंदर जितनी भी shark चीजे थी वो सारी dark हो चुकी थी अगर आप चाहे तो वापस HDR effect दे सकते हैं कुछ इस तरीके से ठीक है तो मैं आप देना चाहूंगा कुछ इस तरीके से HDR effect और अभी मैं आप अगर आप चाहे तो hair png को use कर सकते हैं ठीक है तो यह सारी hair png का link आपको अगर चाहिए तो मैं description दे दूँगा तो यहां पर मैं करने वाला हूँ इस png को use क्योंकि hair बहुत ही stylist दिखने चाहिए अपनी photos में and कुछ इस तरीके से कर ले रहा है इसको use okay so देख सकते हैं आप लोग यहां पर मैंने कर लिया है यहां पर इस hair png को use and यहां पर आप चाहे तो उसके बाद oil painting दे दीजेगा ठीक है यूई यह सारी चीज़े बहुत ही matter करती है अपने photo के अंदर जो sharp चीज़े है वो सारी बहुत ही matter करती है ठीक है so यहां पर दे दि आउंगा और यहां से face में से अटा देता हूं शार फाला ठीक है एंड यहां पर थोड़ा सा draw कर लेते हैं यहां पर कुछ इस तरीके से एंड इसको कर लेते हैं fade में यहां पर भी कर लेते हैं थोड़ा सा erase ठीक है तो आप चाहें तो यह रख सकते हैं यह नहीं भी रख सकत यहां पर मैं वापस से यह दे देता हूं इसको भी इस बार थोड़ा सा यह कर लेता हूं ब्लर ठीक है तो जितना आप लोग इस फोटो को एच डिया रिफेक्ट दोगे जितनी शार्पिंग दिखाओगे वह सब रहेगा ठीक है तो यह वीडियो मैंने इसकी वज़े से दो गयरता है और इसके बाद पिक्वत मै आध यह रहुत्ता कि चैनल को सप्षाओगें यह नहीं करना चाहिए अगर यह अची लग यह तो कि आप लोग दिल से सब्सक्राइब करो लाइक करो अपने दुस्तों के साथ अपने दुस्तों को बताओ कि मतलब बहुती छोटी वीडियो है बहुती अच्छी तरीक से मैंने समझाया है ठीक है सो चले मिलता हो किसी और एक नहीं एक्साइटिंग वीडियो में तब तक लिए अपना ख्याल रखना बाई बाई